हेलो दोस्तों कीफैक्ट चैनल में आपका स्वागत है मैं आशा करता हूँ कि आप सब बढ़िया होंगे तो चलिए आज मैं आपको दस खतरना कुत्तों के बारे में बताऊंगा इन सारें दोरह सबसे ज़्यादा पाले जाने वाला जानवर कुत्ता ही है क्योंकि ये मिलनसार और समझदार होते हैं हजारों वर्स पहले जब मानो जाती ने विक्सित होना शुरू किया था तब मनुसिस से सबसे पहला जानवर कुत्ता ही पाला था इनसान ने कुत्तों को इस तरह पालना शुरू किया कि कुट्टे सामाजिक जीव माने जाने लगे कुट्टे उन्हें शिकार में मदद भी करते थे इसलिए कुट्टों को आदमी का सबसे अच्छा दोस्त भी का जाता है वैज्ञानिकों ने कुट्टों की अलग अलग प्रीड भी रखा है दुनिया में कुट्टों की विभिन प्रजातियां पाई जाती हैं, चिन में से कुछ प्रजातियां बेहत ही खतरनाक होती हैं, पहले नंबर पे आता है पिटबूल, दुनिया की सबसे खतरनाक नसल पिटबूल होती है, पिटबूल कुटा बेहत खतरनाक और हिंसक होता है, या कुटा किसी भी इनसान को बुरी त कुट्टे का नाम इसलिए रखा गया क्योंकि इसे पिट्स में लडाई में उतारा गया था इनका जीवन काल लगबक सो आठ से पंद्रा वर्स तक ही होता है इन कुट्टों का वजन लगबक सोले से तीस किलोग्राम होता है और ये कभी-कभी पहुत जानलेवा साबित होते है वहीं दूसरे नमबर पर राट विलर का नाम आता है दुनिया की सबसे खतरनाक कुट्टे की नसल में राट विलर दूसरे नमबर पर है ये कुट्टा बेहत इंसक और निडर होते हैं इन कुट्टों में उनके दात बेहत खास होते हैं यदि ये अपने दातों से कुछ होता है और उनकी हाइट लगवक सतर सेंटिमीटर होती है और इनका जीवनकाल आठ से दस साल का होता है वहीं तीसरे नंबर पे जर्मन शेफर्ट है जर्मनी प्रजात के जर्मन शेफर्ट आम तोर पे कई लोगों के पास देखे होंगे ये कुट्टे पुलिस आर्मी कट्ध का उधरतिक टोटि और घरों में पाले जाते हैं जर्मन शेफर्ट बहुत ही वफादार और मिलनशार कुट्टे होते हैं इन कुट्तों की सूगने की सक्टी बहुत ही तेज होती है इसलिए इनको पुलिस और आर्मी में भड़ती कि yaca है ये कुट्टे खतरिनाक और हिंसक होने के साथ साथ माहिर भी होते हैं जर्मन शेफट का वजन लगवा 30-40 किलो होता है ये कुट्टे 108 किलो के दबाव का किसी भी इनसान को काट सकते हैं इसलिए इनके काटने पर इनसान की मौद भी हो जाती है इसलिए आप इन कुट्टों से बहुत ही साथधान रहें वहीं चौथे नंबर पर डावर मेंट पेंश्यर को शामिल किया गया है इस ब्रीट के कुट्टों को आपने अपसर पुलिस और खूपिया क्लीम के पास देखा होगा क्योंकि ये अपने आकार के साथ साथ बेहत ताकतवर और आकरमत होते हैं ये कुट्टे अपने मालिक के लिए बेखत वपादार होते हैं वहीं अन्जान लोगों के प्रति ये कुट्टे बहुत खतरनाक होते हैं इन कुट्टों का वजन लगवक 35-45 किलो तक होता है जब कि उनका जीवनकार 9-12 साल तक होता है इन कुट्टों को भी कई देशों पर रोक लगाई है वहीं पांचवे नंबर पे बुल मास्टिफ को रखा गया है बुल मास्टिफ बहुत खतरनाक और आकरमक कुट्टे होते हैं ये शक्तिशाली कुट्टे सही ट्रेनिंग मिलने पर आग्याकारी कुट्टे भी साबित होते हैं इनके पैर बहुत लंबे होते हैं इस कारण इन बुल ब्रीड जैसी ही होती है बुल मास्टिफ कुत्तो को मुख्यतर गार्ड्स कुत्तो के रूप में पाला जाता है इनका वजन लगबख 50 से 60 किलो होता है वहीं छटे नंबर पे दोगो अर्जेंटीनों को रखा गया है दुनिया का सबसे खतरनाग डोग में डोगो अर्जेंटीनों का ना शामिल है यह कुत्ते वपादार, स्वतंत और फुड एनर्जी वाले होते हैं इन कुत्तो को शिकार के लिए इस्तमाल किया जाता है यह कुत्ते यूके और कई देशों में बैन हैं उनका जीवन काल नौ से पंदर साल तक ही होता है इनकी वजन लगभग 45 किरो से होती है और इनकी हाइड लगभग 70 सेंटिमीटर होती है और यह बहुत ही आप्रामाग होते हैं वही साथ हो नंबर पे साइडियाई, हस्की, शामिल है इस ब्रीट के कुट्टे देखने में बेड़िये जैसे और बहुत संदर होती है यह कुट्टे जादा तर बर्टीली जगवा पर पाये जाते हैं इनका इस्तिमाल बर्ट में भारी सामानों को खीजने में किया जाता है इनका वजन लगता 20 से 27 किलो के बीच होता है इन्हें स्लेज डॉक के नाम से भी जाना जाता है यह कुट्टे दुनिया के सबसे क्यूट डॉक ब्रीड में से एक हैं वहीं आठ़वे नंबर पे पुल्फ हाईब्रीड कुट्टास शामिल हैं यह कुट्टे भालू के बंशक हैं इनके नाम से ही आपको पता चल रहा होगा कि ये कुट्टे और भालू के crossbreet है ये कुट्टे देखने में भी भालू जैसे लगते हैं wolf आइबरेट्स बहुत ही खदरनाक होते हैं ये इनसान को नोच नोच के खा जाते हैं ये कुट्टे बहुत समझदार और वफादार होते हैं इनका वजन लगवाग 36 से 56 किलो होता है और ये बहुत ही हिंसक होते हैं वहीं नो नमबर पे बॉक्सर को रखा गया है बॉक्सर कुत्ते देखने में ही खतरनाग लगते हैं ये सिकारी कुत्तों के वंचक हैं इन कुत्तों का जबड़ा बेहत मजबूत होता है इनकी हाइट 60 सेंटिमीटर होती है वहीं इनका वजन लगवाग 30 से 32 किलो होता है इनका इस्तमाल गार्ट्स कुत्तों के लिए किया जाता है बॉक्सर सुरक्षात्मक नसल के होता है वहीं दस्वे नंबर पे ग्रेट डेन का नाम है ग्रेट डेन बेहत खतरनाक और बहुत बड़े कुत्ते होते हैं ये कुत्ते मजबूत और तेज दोड़ने वाले होते हैं इनके बाल छोटे आकार के होते हैं इसे किलिंग मशीन के नाम से भी जाना जाता है ये कुत्ते आकार में बहुत बड़े होते हैं और ये अपने मालिके बहुत प्रिय होते हैं इनका वजन लगबग 54-90 किलो तक बताया जाता है इनका जीवन काल लगबग 8-10 वर्स तक होता है आशा करता हूँ कि आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी अगर अच्छी करें और अपने दोस्तों को जरूर शेयर करें धन्यवाद